ये जो तस्वीर आप अपने सामने देख रहे हैं, ये किसी साइंस फिक्शन मूवी से नहीं है, ये रियलिटी है। ये इस वक्त केरला में बहादुर डॉक्टर्स और वहाँ पे जो नर्सिंग स्टाफ है उनकी तस्वीर है, जो यहाँ के लोगों को निपा वायरस से बचाने की कोशिश कर रहे हैं अपनी जान जोखिम में डालकर। और बिल्कुल जान जोखिम में डालने वाला काम है, क्योंकि कुछ ही दिन पहले यहाँ पर एक नर्स की मृत्यु हो गई थी, इनको निपा वायरस ने इन्फेक्ट कर लिया था और जैसे इनकी मृत्यु हुई बहुत ही जल्दी इनकी बॉडी को क्रिमिनेट कर दिया गया, क्योंकि इनकी बॉडी से बाकी लोगों को भी निपा वायरस का खतरा था। तो डेफिनेटली ये एक काफ़ी अलार्मिंग सिचुएशन है केरला में। हालांकि सरकार ने कहा कि काफ़ी हद तक सब कुछ कंट्रोल में है और प्रशासन पूरी कोशिश कर रहा है कि निपा वायरस को ज़्यादा फैलने ना दिया जाए, बट स्टिल जो यहाँ पर हो रहा है ये काफ़ी ईयरी है। एक इंग्लिश में शब्द होता है ईयरी, उसका मतलब होता है काफ़ी क्रीपी, काफ़ी वियर्ड, क्योंकि कुछ ही दिन पहले अप्रैल महीने में दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से एक बिल गेट्स, जो फाउंडर है माइक्रोसॉफ्ट के, उन्होंने कहा था कि आने वाले समय में हो सकता है कि 30 मिलियन लोगों की मौत हो। बहुत बड़ा नंबर होता है 30 मिलियन लोगों की मौत हो पूरी धरती में किसी फ्लू पेंडेमिक से। ऑफ कोर्स आप यहाँ पे कह सकते हैं कि निपा अभी एक पेंडेमिक नहीं है, काफ़ी लिमिटेड एरिया में ही है। केरला में भी कुछ एक बहुत ही छोटे से एरिया में अभी सीमित है ये, और सिर्फ अभी छः से लेकर आठ लोगों की यहाँ पे मौत की खबर आई है। मगर यहाँ पे बिल गेट्स ने ये कहा था कि जिस तरीके से नए फ्लू वायरस बन रहे हैं, ये म्यूटेट कर रहे हैं, आने वाले समय में इंसान इतना अनप्रिपेयर्ड रहेगा कि कोई भी फ्लू वायरस इतने सारे लोगों की जान ले जाएगा और हम इसका कुछ कर भी नहीं पाएंगे, इसको रोक भी नहीं पाएंगे। ऑफ कोर्स यहाँ पे बिल गेट्स डराने की कोशिश नहीं कर रहे थे, उनका मेन जो पुट था यहाँ पर वो ये था कि हमको तैयार रहना चाहिए, यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए कि ऐसे फ्लू वायरस से भी हम निपटने को तैयार रहें। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लेटेस्ट वायरस है केरला का निपा वायरस, ये क्या है, इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा, इसकी शुरुआत कहाँ पे हुई या फिर हमको पहली बार कब पता लगा कि निपा वायरस एग्जिस्ट करता है और इसके क्या सिम्टम्स हैं, किस तरीके से इसे बचा जा सकता है। इस वीडियो में हम सब कुछ डिस्कस करेंगे। सो let's start. और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, स्टडी I Q आपके साथ है। हमारे pen drive and tablet courses available हैं इन सब एग्जाम्स के लिए। SSC, bank, RBI grade B, UPSC, UGC NET, various exams के pen drive and tablet courses आपको मिलेंगे study I Q dot com पे। यहाँ पे अप टू फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट इस वक्त चल रहा है। ये मई ट्वेंटी एट्थ टू थाउजेंड एटीन तक रहेगा। आप अवेल कर सकते हैं इस डिस्काउंट को study I Q dot com पे जाके। अब देखो, निपा वायरस इन्फेक्शन है क्या? ये एक जूनोटिक डिजीज़ है। जूनोटिक का वैसे अर्थ होता है एक ऐसी डिजीज़ जो जानवरों से इंसानों में फैलती है। A disease that can be transmitted from animals to people, या फिर मोर स्पेसिफिकली मैं अगर ये कहूँ कि ये डिजीज़ ज़्यादातर जानवरों में होती है मगर ये इंसानों को भी अफेक्ट कर सकती है।
तो लेटेस्ट जो केरला में हुआ है, वहाँ पर भी ऐसा ही हमको दिखा केस। जो फ्रूट बैट्स हैं केरला में, केरला आपको पता है ग्रीनरी के लिए काफ़ी मशहूर है, वहाँ पे आपको वेस्टर्न घाट्स भी मिलेंगे, उनका जो एंड की जो टेल होती है वो भी आपको मिलेगी वहाँ पे, और काफ़ी केव्स भी है वहाँ पर। तो काफ़ी बार जो माइग्रेटोरी बैट्स हैं वो वहाँ पे रुकना पसंद करते हैं, तो वहाँ पर फ्रूट बैट्स रुके थे और उनके अंदर ये निपा वायरस था और उन्हीं के थ्रू आसपास के कुछ लोगों को ये निपा वायरस मिला है। अब ये जो फ्रूट बैट्स हैं ये पेटेरोपोदियाद फैमिली के हैं और ये ज़्यादातर एक नेचुरल होस्ट माने जाते हैं इस वायरस के। माना जाता है कि जहाँ भी इस वायरस का आउटब्रेक हमको दिखता है वहाँ पर हमेशा ये बैट्स ही इन्वॉल्व होते हैं। डब्ल्यू एच ओ की जो साउथ ईस्ट एशिया की वेबसाइट है वहाँ पे हमको ये जानकारी मिलती है कि सबसे पहले ये वायरस को रिकग्नाइज़ किया गया था मलेशिया में, जहाँ पर करीब 265 सस्पेक्टेड केसेस आए थे बिटवीन 1998 टू 1999। और ज़्यादातर जो पेशेंट्स उस वक्त, मलेशिया की मैं बात कर रहा हूँ, जो ज़्यादातर पेशेंट्स वहाँ पर इस वायरस से पीड़ित थे वो पहले कांटेक्ट में आए थे सुअरों के, पिग्स के। पिग्स के थ्रू इंसानों को हुआ था सबसे पहले। अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको ये बता रहा हूँ कि इसकी जब बाद में और ज़्यादा डीप स्टडी हुई तो ये पता लगा कि जो पिग्स हैं, जो सुअर थे यहाँ पे, इनको निपा वायरस मिला था वहाँ पर मलेशिया के बैट से। यहाँ पे बेसिकली हुआ क्या था, यहाँ पर एक बहुत बड़ा फॉरेस्ट था, फॉरेस्ट में बैट्स रहते थे इंसानों से काफ़ी दूर। फिर यहाँ पे हुई डिफॉरेस्टेशन, काफ़ी सारे पेड़ काटे गए और रीजंस की वजह से भी यहाँ पर पेड़ जो थे वो गायब होने शुरू हो गए, बैट्स के पास जगह नहीं थी। तो फिर वो जो आसपास के शहर थे वहाँ पर पहुँच गए और वहाँ से जो वहाँ पर जो पिग्स थे उनको ये वायरस मिला और पिग्स से ह्यूमन को ये वायरस मिलना शुरू हो गया। और पहली बार मलेशिया में हमने देखा कि निपा वायरस कितना खतरनाक है और बहुत सारे लोगों की यहाँ पर मौत भी हुई। अब देखो निपा वायरस इन्फेक्शन जो है इसका जो नाम कहाँ से आया, इसका नाम आया मलेशिया के उस गांव से जहाँ पर पहली बार एक निपा वायरस का केस मिला था। तो आप देख सकते हैं मलेशिया है कहाँ पर, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो देश है, मैं आपके लिए जूम कर दूंगा ये मैप, ये है यहाँ पर हमारा प्यारा भारत, ठीक है, ये बे ऑफ बंगाल हो गया और यहाँ पे ये इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया के बिल्कुल साथ में आपको यहाँ पर दिखेगा मलेशिया। अब देखो मलेशिया का यहाँ पर जो आप देखोगे गाँव है ये इंडिया से आपको वैसे काफ़ी दूर दिखेगा, तो यहाँ के चमगादड़ इंडिया में कैसे आ गए? देखो काफ़ी ईजी है। पहली बात तो देखो ये माइग्रेशन काफ़ी करते हैं। निपा के केसेस पिछले दो दशकों में आपको मलेशिया में भी दिखेंगे, आपको कुछ केसेस आप स्टडी करेंगे तो आपको पता लगेगा कि बांग्लादेश में भी काफ़ी इसके केस हो रखे हैं। बांग्लादेश में आप देख सकते हैं बांग्लादेश कितना दूर है यहाँ पे मलेशिया से, तो यहाँ से काफ़ी बार माइग्रेशन होती है बैट्स की और एनिमल्स की माइग्रेशन होती है, तो यहाँ से यहाँ पर, यहाँ से केरला में ये पहुँच सकते हैं। और अभी के लिए जो स्टडीज़ हुई है निपा के बारे में उससे हमको ये पता लगा है कि ज़्यादातर तो इसके होस्ट जो फ्रूट बैट हैं वो होते हैं, मगर उनके अलावा घोड़े, पिग्स और भी जानवर इसका होस्ट हो सकते हैं। ऑलराइट, it depends उनका जो, उनकी जो बॉडी है, उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, किस तरीके से उनकी बॉडी रिएक्ट करती है इस वायरस को लेकर, उस सब पे भी डिपेंड करता है। ऑलराइट, तो ये चीज़ याद रखिएगा। सबसे पहला जो केस था इसका वो मलेशिया में आया था। अब देखो, एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन ये हो सकता है कि ठीक है ये बैट से ट्रांसमिट होता है, मगर किस तरीके से होता है? क्या बैट्स काटते हैं तो होता है, क्या होता क्या है बेसिकली? देखो, पहली बात तो ये जो फ्रूट बैट्स हैं काटते बहुत ज़्यादा कम है। यूजुअली हम बैट्स को मानते हैं काफ़ी, मतलब एक पॉपुलर कल्चर में एक मानते हैं कि वो बाइट कर सकते हैं, मगर ज़्यादातर बैट्स ह्यूमन को बाइट बहुत ज़्यादा कम करते हैं। सिर्फ साउथ अमेरिका की कुछ स्पीशीज़ है बैट की जो काउस को या फिर पिग्स को बाइट करती है, मगर ज़्यादातर इंसानों को बैट बाइट नहीं करते। तो ये किस तरीके से फैलता है? देखो, पहली बात तो ये फ्रूट बैट्स हैं, इनको फ्लाइंग फॉक्सेस भी कहा जाता है, ये याद रखिएगा। इनकी जो बनावट है कुछ ऐसी लगती है, काफ़ी फरी से होते हैं, काफ़ी फर होता है इन पर, तो इनको फ्लाइंग फॉक्सेस भी कहते हैं। अब ये यूजुअली क्या करते हैं, जब ये यूरिनेट करते हैं, जब ये मल त्यागते हैं, जब ये इनका जो सलाइवा है वो कांटेक्ट में आता है किसी फ्रूट के। मान लीजिए अब जरा ये जो बैट्स हैं ये किसी केव में या फिर पेड़ों पे लटकते हैं, ठीक है, तो पास में मान लो अगर कोई फ्रूट है या फिर कुछ और खाने पीने की चीज़ है, वहाँ से इनका जो मल है वो कांटेक्ट में आ जाता है, या फिर इन्होंने वो फल चख लिया वगैरह, फिर बाद में वही फल जो है कोई इंसान खा ले, या फिर उसका जो फीसिस है बैट का उस पर कोई इंसान मतलब अपनी स्किन से टच कर ले वगैरह, तो उस तरीके से निपा वायरस फैल सकता है। ऑलराइट, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अब देखो, निपा वायरस में एक डराने वाली चीज़ पिछले कुछ सालों में ये दिखी है कि यहाँ पर ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट के भी केसेस आए हैं। फॉर एग्जांपल रिसेंटली जो यहाँ पर नर्स की डेथ हुई थी वो ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट की वजह से, मतलब ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन हो गया था, उसकी वजह से उनकी मृत्यु हुई। निपा वायरस उनको एक ह्यूमन से मिला था, ना कि एक बैट से। तो ये हम देख रहे हैं कि ये एक नई चीज़ इसमें दिख रही है और काफ़ी डेंजरस है। तो हम यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि ज़्यादातर तो ये जानवर से हो सकता है, मगर ह्यूमन टू ह्यूमन भी होता है। तो इसलिए केरला में भी जो भी यहाँ पर केस आ रहा है ये निपा वायरस का, उस व्यक्ति को आइसोलेटेड रखा जाता है, मतलब कि सबसे अलग रखा जाता है ताकि किसी और को ये निपा वायरस ना हो जाए। और अभी के लिए क्या है कि इसका कोई क्योर नहीं है, इसका कोई क्योर अभी तक मिला नहीं है। और इसका बेसिकली यही करते हैं कि इसके जो सिम्टम्स होते हैं उसको थोड़ा कम करने की कोशिश की जाती है, पेशेंट को कंफर्ट देने की कोशिश की जाती है और उम्मीद की जाती है कि इवेंचुअली इसके जो सिम्टम्स हैं धीरे धीरे कम हो जाएंगे। अब देखो इसके सिम्टम्स कैसे होते हैं। अगर मान लो किसी पर निपा वायरस हावी हो जाता है, उसकी बॉडी में निपा वायरस एंटर कर जाता है, तो सबसे पहले उस व्यक्ति को फीवर होगा, सर में कमाल का दर्द होगा, ड्राउजीनेस होगी, मतलब कि वो कुछ काम नहीं कर पाएगा, बहुत थका हुआ महसूस करेगा, डिसओरिएंटेशन होगी, उसको समझ नहीं आएगा कि हो क्या रहा है, कन्फ्यूजन हो सकता है, मेंटल कन्फ्यूजन इसका बिल्कुल नेक्स्ट है।
उसको कन्फ्यूज़न इस लेवल पर ही हो सकता है कि वो देखना पाए कि आगे सामने है क्या, वो किसी चीज़ को कुछ और देखना स्टार्ट कर सकता है। फिर वो कोमा में भी जा सकता है और पोटेंशियल एक है कि उसको डेथ भी हो सकती है, जो कई लोगों को रिसेंटली केरला में हुई भी है। तो अभी के लिए जो इसका फैटेलिटी रेट है वो बताया जा रहा है कि सेवेंटी परसेंट है मतलब कि किसी व्यक्ति को अगर निपा वायरस होता है, उसको निपा वायरस इन्फेक्ट करता है तो सेवेंटी परसेंट चांस है कि वो मर सकता है। जो मलेशिया में आउटब्रेक हुआ था, उसमें करीब पचास परसेंट लोग मर गए थे और मैंने आपको बताया था वहाँ पे करीब 260 प्लस लोगों को निपा वायरस का इन्फेक्शन हुआ था। तो ये काफ़ी स्केरी बात है, काफ़ी डरावनी बात है और अभी तक इसका कोई ट्रीटमेंट है नहीं और अभी तक हमको ये भी पता नहीं है कि ये कितना जल्दी फैल सकता है, क्योंकि इंडिया में आपको पता है हमारे यहाँ लाइव स्टॉक बहुत सारा है, हमारे यहाँ काफ़ी फार्म्स हैं, आबादी बहुत बड़ी है। तो अभी के लिए हम ये करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है केरला के, वहाँ पर निपा वायरस का कोई रोगी ना पहुँच जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो ये भी चांसेस हैं कि बहुत सारे लोगों को ये वायरस हो सकता है जो मलेशिया में हुआ था। अब देखो अभी के लिए जो हमको सारी डेथ्स दिखी है, ये केरला के कोझिकोडे डिस्ट्रिक्ट में दिखी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कोस्टल साइड को यहाँ पर है कोझिकोडे, और ये वेस्टर्न घाट्स के काफ़ी ज़्यादा करीब है, काफ़ी ग्रीनरी होती है यहाँ पे। तो ये बैट्स को अट्रैक्ट करने का काफ़ी अच्छा एक एरिया है, काफ़ी सारे बैट्स यहाँ पे आना पसंद करेंगे, उनके लिए काफ़ी अनुकूल यहाँ पर एनवायरनमेंट है। तो यहाँ पर अभी तक आउटब्रेक हमको दिखा है निपा वायरस का, और एज I said earlier अभी कोशिश की जा रही है कि बाकी एरिया में ना ना फैले ये कोची या फिर बाकी जो यहाँ पे आसपास की स्टेट्स हैं कर्नाटका, वहाँ पर ये ना फैले। अभी के लिए देखो केरला में जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उन्होंने अलर्ट इशू कर दिया है और सरकार ने लोगों को कहा है कि पैनिक मत करो। क्यों? क्योंकि देखो निपा वायरस में जो एक ह्यूमन बॉडी है उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम और नर्वस सिस्टम दोनों पे अटैक होता है, तो उसको ब्रीदिंग में काफ़ी दिक्कत आएगी और ओवरऑल उसको फीवर भी काफ़ी हाई हो जाएगा। तो ये जो सिम्टम्स हैं किसी नॉर्मल फीवर में भी हो सकते हैं, तो ऐसा ना हो कि किसी को नॉर्मल फीवर हो या वैसी वो बीमार हो, वो सब लोग भी हॉस्पिटल की तरफ भागना स्टार्ट कर दें और हॉस्पिटल्स का जो लोड है इमीडिएटली काफ़ी हैवी हो जाए। तो, तो यहाँ पर लोगों को शांत रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट है ताकि ये जो आउटब्रेक है और ज़्यादा ना फैले। अब यहाँ पे एक नॉर्मल इंसान क्या कर सकता है निपा वायरस से बचने के लिए? देखो पहली बात तो मैं कुछ चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ। मैंने आपको बताया कि निपा वायरस ज़्यादातर ये बैट फैलाते हैं, फ्रूट बैट, मगर ऐसा नहीं है कि सारे फ्रूट बैट ये वायरस कैरी करके घूम रहे हैं, ठीक है। बहुत ही कम संख्या है इन बैट्स की और वो भी कोझिकोडे डिस्ट्रिक्ट में ही है जहाँ पर ये बैट्स थोड़ा ये जो वायरस है वो फैला रहे हैं। तो यहाँ पर काफ़ी कम चांस है कि केरला के बाहर बाकी जो स्टेट्स हैं वहाँ पर भी ये वायरस फैले। अब ऑफकोर्स चांस कम है, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि ये बिल्कुल भी नहीं फैलेगा। तो डेफिनेटली एक प्रिकॉशन के रूप में आप ये कर सकते हैं कि ज़्यादा वाइल्ड लाइफ में मत जाइए, जहाँ पर पेड़ वगैरह जो होते हैं फॉरेस्ट के, वहाँ पर उनके करीब मत जाइए। बैट्स वगैरह जहाँ पे ज़्यादा आपको दिखे कोशिश करिए मत जाइए। अगर आप इस रीजन में हैं, केरला के इस रीजन में आप हैं, तो आप ये कर सकते हैं। और ये एक प्रिकॉशन ली जा सकती है। और उसके अलावा अगर आपको सिम्टम्स ऐसे महसूस हो रहे हैं कि सांस लेने में काफ़ी दिक्कत है और काफ़ी दिनों से ये लगातार चल रहा है, तो ऑफकोर्स आप जो नियरेस्ट डॉक्टर हैं वहाँ पे आप जा सकते हैं और अपना ब्लड टेस्ट करा सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि ये निपा वायरस आपको हुआ है या नहीं। अब देखो लॉन्ग रन में हम इससे क्या सीख सकते हैं, इससे और जो बिल गेट्स ने रिसेंटली कहा है उससे हम ये ज़रूर सीख सकते हैं कि हमको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है और रिसर्च करने की ज़रूरत है इन सब वायरसेस पर। ऑफ कोर्स मैं कह रहा हूँ इन सब वायरसेस पर बहुत सारे वायरस हैं, आपस में काफ़ी डिफरेंट हैं, अलग उनका ओरिजिन है, अलग तरीके से वो रिएक्ट करते हैं, अलग तरीके से इनको पाया जाता है, इनको ढूंढा जाता है। मगर यहाँ पे हमको ये भी देखना होगा कि अब तक हमने ज़्यादा रिसर्च करी नहीं है। इंडिया में जो भी वायरसेस हैं उन पर जो भी रिसर्च होती है ये डब्ल्यू एच ओ वाले करते हैं यहाँ पे आके। तो हमारे देश में जब पॉपुलेशन डेंसिटी इतनी ज़्यादा है तो हम बिल्कुल भी यहाँ पर रिस्क नहीं ले सकते। हमको यहाँ पर ये देखना होगा कि हमारे देश में कौन-कौन से वायरस हैं, वैक्सीन्स क्या ये अवेलेबल हैं, अगर कोई मैसिव आउटब्रेक होता है क्या उसके लिए हम रेडी है या नहीं। क्योंकि क्या है कि इंडिया में जहाँ पे इतनी ज़्यादा डेंसली पैक्ड सिटीज़ हैं वहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि लाख दो लाख लोग मरे। अगर मान लो 500-600 लोग भी मर जाते हैं तो पैनिक की सिचुएशन हो सकती है, उससे भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो डेफिनेटली अभी काफ़ी कुछ सीखना बाकी है। और निपा वायरस हालांकि इतना ज़्यादा लीथल नहीं है, मगर इसको एक तरीके के वार्निंग साइन की तरह हम ले सकते हैं जो आने वाले खतरे से हमको बचा सकता है।